हेलो नमस्कार दोस्तों, आज हम आप सबको जानकारी देंगे कि आप अपने dog को गर्मियों में क्या खाना दें, क्या डाइट दें कि गर्मियों में आपका dog अच्छा रहे, उसको ज़्यादा गर्मी भी ना लगे और वह गर्मी के अंदर जो गर्मी आ रही है अब अब गर्मी आनी शुरू हुई है और आप देख सकते हैं कि dog हैं वह कितना गर्मियों के अंदर परेशान हो रहे हैं। तो आज हम आपको यही बताएँगे कि गर्मियों में आप अपने dog को क्या खाना दें ताकि जो आप खाना दें, कभी कभार ये होता है कि आपको खाने का पता नहीं होता है कि हम हमारे dog को क्या खाना दें और उस वजह से जो आपका dog है वह ज़्यादा खाना खा लेता है और गर्मियों में उसको ज़्यादा गर्मी लगती है, ज़्यादा हुलकने लगता है, ज़्यादा प्यास लगती है। तो उस सब का सलूशन मैं आज इस वीडियो में आप सबके साथ शेयर करूँगा। दोस्तों मैं आपको बताऊँ कि गर्मियों के अंदर और सर्दियों के अंदर अलग-अलग डाइट होती है। जो लोग नए dog रख रहे हैं, नए dog लवर हैं, उनको इन सब चीज़ों के बारे में नहीं पता है। और जो हमारे तरह लोग हैं, स्टार्टिंग से dog रख रहे हैं, काफ़ी सारे dog रख लिए, तो उनको तो बहुत ज़्यादा जानकारी होगी भाई। तो इसी बारे में हम चर्चा करेंगे, आपको बताएँगे कि भाई अगर आपको पता नहीं है गर्मी में आप अपने dog को क्या डाइट दें, तो हम आपको बताएँगे, फ़िक्र करने की कोई आवश्यकता नहीं है। दोस्तों गर्मी का मौसम एक ऐसा मौसम है कि जिसमें आपके dog को सबसे ज़्यादा गर्मी लगती है, चाहे dog नस्ल का हो चाहे इंडियन Desi dog हो, गर्मी बहुत ज़्यादा लगती है भाई। तो इस वजह से हमें गर्मी में एक dog के लिए एक व्यवस्था करनी होगी। आप उस ओर देख सकते हैं, मैंने इसके आगे एक पानी का कोला धर रखा है और वो भी मिट्टी का है कोला, क्योंकि मिट्टी के बर्तन में ठंडा पानी रहता है, अच्छा पानी रहता है। इसलिए आप अपने dog के आगे जो पानी पिलाने वाला रखें तो वह अवश्य ध्यान रखें मिट्टी का हो, मिट्टी का नहीं तो या और किसी अन्य चीज़ का हो, लेकिन उसमें पानी ठंडा रहना चाहिए। तो यही मैं आपको बताने चाह रहा हूँ कि सबसे पहले उसको कोई मिट्टी का बर्तन है उसमें पानी रखें कि पानी ठंडा रहेगा तो पिएगा तो उसकी प्यास जाएगी, शरीर में पेट में ठंड होगी और इस वजह से सबसे पहला काम पानी का है। दूसरा खाने की बात करूँ तो खाने में आपको इसको रोटी ही देनी है, वो तो आप सब जानते हैं रोटी ही देनी है, लेकिन रोटी के साथ अलग क्या देना है। अलग मैं आपको बताऊँ तो सुबह की डाइट में इन्हें आप रोटी देख सकते दे सकते हैं, जो आपकी इच्छा है, दो रोटी तीन रोटी दे सकते हैं। ज़्यादा मैं आपको बताऊं तो तीन रोटी दें अच्छा रहेगा, तीन रोटी दें। और ज़्यादा आपका आपका dog की खुराक ज़्यादा है तो उसे आप थोड़ा खाना ज़्यादा दे दे सकते हैं। और मैं आपको बताऊं तो आपको रोटी को नन्ना कर लेना है, चूर लेना है और उसके बाद उस दही के अंदर उस रोटी को चूर के अच्छे तरीके से दही के अंदर मिलाकर अपने dog को देनी है एक कोले के अंदर।
तो सुबह सुबह ये काम करना है। और दोपहर में लस्सी होती है, दही होती है तो वो आप अपने dog को पिला दें। उसके इसके कारण एक गिलास या डेढ़ गिलास अपने dog को आप वह पिला दें। शाम के समय की मैं बात करूँ, अगर आपके dog को बहुत ज़्यादा गर्मी लगती है तो आप उसे दही दे सकते हैं शाम के समय में या लस्सी पिला सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि हमारा dog कमज़ोर भी ना हो साथ साथ में अच्छा रहे तो उसको आप शाम को दूध दे सकते हैं। मैं मेरे इस जोगी dog की डाइट बताऊँ तो मैं इसको शाम को दोस्तों दूध देता हूँ, सुबह इसको दही देता हूँ और रोटी खिलाता हूँ। तो इसकी डाइट है, इस वजह से ऐसा तो है नहीं कि भाई इसको गर्मी ज़्यादा लगेगी नहीं, पर भाई गर्मी कम लगेगी इस खाने से। ये जो मैंने आपको खाना बताया है, इस खाने से गर्मी थोड़ी कम लगेगी। तो आज की वीडियो आपको कैसी लगी है दोस्तों, वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और घंटी के निशान को ज़रूर दबा दें ताकि जो भी आने वाली वीडियो है सबसे पहले आपको मिल जाए।